Hello everyone, welcome to trending of agriculture के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज ये हमारा सेकंड पार्ट है जिसमें मैं यूपी b.Ed के जो सेमेस्टर पेपर हुए थे लास्ट ईयर 2021-22 में, उसी क्वेश्चन पेपर का हम एनालिसिस विद सोल्यूशन करेंगे। और आज ये हमारा सेकंड पार्ट है। इसके पहले मैंने b.Ed फर्स्ट सेमेस्टर का फर्स्ट क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करवा दिया है, और अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा उस वीडियो को तो प्लीज़ जाके देखें, और उस वीडियो को मैं लिंक जो है कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, तो आप जरूर जाके वहाँ से विजिट करें। तो आइए हम दोस्तों b.Ed फर्स्ट सेमेस्टर का सेकंड पेपर जो है उसका एनालिसिस करते हैं। तो इसमें 100 क्वेश्चन होते हैं जिसमें से आपको 75 क्वेश्चन करने होते हैं। तो मैं क्वेश्चन रीड करके उनके ऑप्शन का आंसर बताऊंगा और आप देखते रहिएगा। जो कि हमारा सेकंड क्वेश्चन पेपर है Sociological Perspectives of Education का है। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं ऐसे ही b.Ed से रिलेटेड जो भी टॉपिक होते हैं, क्वेश्चन पेपर होते हैं, उनका मैं वीडियो लाता रहता हूँ। तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करें। तो आइए हम दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है भारतीय संविधान में वर्णित राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं। इसमें ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर हमारा करेक्ट होगा, ऑल ऑफ द एबव। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा सेकंड नंबर कह रहा है कि लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए और जनता द्वारा शासन प्रमाणिक मानी जाती है, या किसने कहा था? तो क्वेश्चन नंबर 2 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हमारा, अब्राहम लिंकन ने। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दोस्तों हमारा थर्ड नंबर क्या है, लोकतंत्र के गुण हैं, तो इनमें से क्या है? तो क्वेश्चन नंबर 3 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, ऑल ऑफ द एबव होंगे इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन यहीं पर हमारा क्या है, 4 नंबर, मूल कर्तव्यों को किस देश के संविधान से लिया गया था? तो क्वेश्चन नंबर 4 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है इसमें, ये हम रूस से लिए थे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 5 कि स्वतंत्रता का अधिकार का संबंध किस अनुच्छेद से है? तो क्वेश्चन नंबर 5 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, आर्टिकल 19 से लेकर 22 तक। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 6 हमारा कह रहा है शोषण के विरुद्ध अधिकार का संबंध किस अनुच्छेद से है? तो क्वेश्चन नंबर 6 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है यहाँ पर, आर्टिकल 23 से 24 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन 7 नंबर कह रहा है कि भारतीय लोकतंत्र के कितने प्रकार हैं? तो क्वेश्चन नंबर 7 के ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा, बोथ ए एंड बी, यानी प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन 8 नंबर कह रहा है समानता का अधिकार किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर 8 का ऑप्शन इसमें हमारा बी करेक्ट होगा, आर्टिकल 14 से लेकर 18 तक। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहीं पे देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 9, भारतीय लोकतंत्र के मूलभूत सिद्धांत हैं। तो क्वेश्चन नंबर 9 के ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा इसमें, both A and B. Next यहाँ पर क्वेश्चन 10 नंबर, भारतीय प्रजातंत्र का आदर्श है क्या है? तो क्वेश्चन नंबर 10 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा हमारा, all of the above. Next यहीं पर क्वेश्चन नंबर 11 कह रहा है कि भारतीय संविधान के निर्माण में कितना समय लगा है या लगा था? तो कितना लगा था? तो क्वेश्चन नंबर 11 का ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए करेक्ट होगा हमारा, यानी दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है नागरिक अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब आया? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, 1955 में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर कह रहा है केंद्रीय शिक्षा सलाहकार परिषद की स्थापना कब की गई? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा हमारा 1921 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह हमारा, शिक्षा को संविधान संशोधन के द्वारा सात समवर्ती सूची में लाया गया था, यानी किस कॉन्स्टिट्यूशन संशोधन में लाया गया था? तो क्वेश्चन नंबर चौदह का ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट होगा, बयालीस में, यानी फोर्टी टू। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है अनुच्छेद पंद्रह का संबंध किससे है? तो अनुच्छेद पंद्रह का संबंध किससे दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा, छह से चौदह वर्ष के बच्चों को अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का उपबंध कराना। नेक्स्ट यहाँ पर सोलह नंबर कह रहा है हमारा मूल अधिकार का किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का जो है ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक की। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह नंबर, भारतीय संविधान किस दिन लागू किया गया? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा यहाँ पर हमारा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में। नेक्स्ट यहाँ पर अट्ठारह नंबर, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उन्नीस हमारा कह रहा है संपत्ति का अधिकार किस संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया? तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा चौवालीसवें संविधान संशोधन में। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, यहाँ पर हमारा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इक्कीस कह रहा है कि नीति निर्देशक तत्वों को कहाँ से लिया गया था? तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा बी करेक्ट है, आयरलैंड से। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में नागरिकों को मूल अधिकार प्राप्त है तो कितने हैं? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है हमारा छह। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी थ्री कह रहा है मूल कर्तव्य को किस संविधान, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा संविधान में शामिल किया गया? तो ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा फोर्टी टू संविधान संशोधन के द्वारा। नेक्स्ट यहीं पर ट्वेंटी फोर नंबर कह रहा है संविधान संशोधन में मौलिक कर्तव्य की कुल संख्या कितनी है? तो ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा यहाँ पर हमारा इलेवन। नेक्स्ट यहीं पर हमारा कह रहा है ट्वेंटी फाइव नंबर की मौलिक अधिकारों का रक्षक कौन है? तो ट्वेंटी फाइव का यहाँ पर ऑप्शन नंबर हमारे सी करेक्ट होंगे, both A and B. Next यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कह रहे हैं नौ सामाजिक व्यवस्था में शिक्षा का मुख्य तत्व है। तो ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन नंबर यहाँ डी करेक्ट होगा हमारा, all of the above. Next यहीं पर क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी सेवन कह रहा है किसी समाज की संस्कृति का अर्थ उस समाज की संपूर्ण जीवन पद्धति से होता है, यह किसने कहा था? तो ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ओटावे ने कहा था। नेक्स्ट यहाँ पर 28 नंबर गया, संस्कृति का संबंध है, तो 28 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, all of the above. Next यहाँ पर 29 नंबर कह रहा है धार्मिक शिक्षा का उद्देश्य है, तो क्या है? तो क्वेश्चन नंबर 29 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा यहाँ पर हमारा, both A and B. Next question 30 number कह रहा है शिक्षा समाजशास्त्र, समाजशास्त्र के सिद्धांतों को शिक्षा की संपूर्ण प्रक्रिया को लागू करना किसने कहा? तो क्वेश्चन नंबर 30 का यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा हमारा, ब्राउन ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन 31 नंबर कह रहा है सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत हैं, तो थर्टी फर्स्ट का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, both and A and B. Next यहाँ पर 32 नंबर कह रहा है कि सामाजिक परिवर्तन ही सामाजिक विकास है, यह किसने कहा था? तो 32 का यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, स्पेंसर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं 33 नंबर। क्वेश्चन नंबर 33 हम देखते हैं शैक्षिक समाजशास्त्र शिक्षा तथा समाज के बीच संबंध का वर्णन करता है, यह किसने परिभाषित किया था? तो 33 का यहाँ पर ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट होगा, हैंसन ने किया था। नेक्स्ट 34 नंबर कह रहा था भारत के किस राज्य में जनजातियों की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो 34 का यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, एमपी में, यानी मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन 35 कह रहा है धर्म निरपेक्षता में बाधा है, तो 35 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, both A and B. Next यहाँ पर 36 नंबर कह रहा है आर्थिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक है, तो 36 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन 37 नंबर कह रहा है आर्थिक विकास के निर्धारक तत्व हैं, तो 37 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा हमारा, ए एंड बी दोनों। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन हमारा 38 नंबर कह रहा है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार का प्रावधान किया गया है? तो 38 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा, आर्टिकल 25 से 28 तक। नेक्स्ट यहाँ पर 39 नंबर कह रहा है अस्पृश्यता यानी अनटचेबिलिटी का अंत किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो 39 का यहाँ पर ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट होगा, आर्टिकल 17 से। नेक्स्ट क्वेश्चन 40 नंबर कह रहा है भारत में धर्मनिरपेक्षता की आवश्यकता है, तो क्वेश्चन नंबर 40 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, बोथ ए एंड बी। तो क्वेश्चन नंबर 40 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, both A and B. Next question हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 41 हमारा कह रहा है भारतीय संविधान में किस संशोधन के अंतर्गत धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया? तो क्वेश्चन नंबर 41 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा, 42 संविधान संशोधन के द्वारा। नेक्स्ट यहाँ पर 42 नंबर कह रहा है संविधान परिवर्तन ही सामाजिक परिवर्तन है या किसकी परिभाषा है? तो 42 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, डॉसन एंड गेटिस। नेक्स्ट यहीं पर हमारा 43 नंबर का द सोशियोलॉजिकल ऑफ एजुकेशन को किसने लिखा है? तो 43 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा, ये हमारे डी एफ स्प्रिट ने लिखा था। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर हमारा 44 कह रहा है भारतीय समाज में विविधता के संदर्भ में कौन एक सही है? तो इसमें ऑप्शन नंबर हम 44 का हमारे यहाँ पर सी करेक्ट होगा, जो कि हमारा नेक्स्ट पेज पे है, तो उसको देखते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर 44 का हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, both A and B.
नेक्स्ट यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कौन सा एक सामाजिक व्यवस्था का घटक नहीं है? तो 45 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा हमारा, आर्थिक व्यवस्था। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर हमारा 46, शैक्षिक समाजशास्त्र व्यक्ति तथा उनके सांस्कृतिक वातावरण के बीच होने वाली अंतःक्रिया का अध्ययन यह किसने परिभाषित किया था? तो 46 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ब्राउन ने। नेक्स्ट यहाँ पर 47 number, the principles of educational sociological को किसने लिखा है? तो 47 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है हमारा, जॉर्ज पेनी ने। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 48, शैक्षिक समाजशास्त्र के प्रवर्तक कौन थे? तो 48 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, जॉर्ज पेनी ने। नेक्स्ट यहाँ पर 49 नंबर कह रहा है समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों का विज्ञान है या किसने कहा था? तो 49 का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा बी करेक्ट होगा, एल एफ वार्ड ने। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन 50 है हमारा, समाजशास्त्र के जनक कौन थे? तो 50 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ये हमारा ए करेक्ट होगा, ऑगस्ट कॉमेट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन 51 नंबर, सर्व शिक्षा अभियान के क्या उद्देश्य हैं? तो 51 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा यहाँ पर हमारा, ऑल ऑफ द एबव यानी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट ये 52 नंबर का रहा साक्षरता का अर्थ है तो क्या है? तो 52 का ऑप्शन नंबर डी इसमें भी करेक्ट है हमारा, all of the above. Next यहाँ पर क्वेश्चन हमारा 53 नंबर का रहा मध्य भोजन योजना के लिए है, तो 53 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा, बच्चों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 54 नंबर कह रहा है राष्ट्रीय साक्षरता मिशन के नए नाम से रूप में प्रचलित है, तो 54 का यहाँ ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, साक्षर भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग 55 नंबर, क्वेश्चन नंबर 55 हमारा कह रहा है कि निरक्षरता हमारे देश के लिए सबसे बड़ा अभिशाप और कलंक है, किस किसका कथन है यह? तो 55 का हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, महात्मा गांधी। नेक्स्ट यहाँ पर 56 नंबर, आश्रम पद्धति स्कूल की विशेषताएं हैं, तो 56 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा यहाँ हमारा, both A and B. Next यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 57 हमारा, सामान्य विद्यालय प्रणाली का अर्थ है, तो 57 का हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा यहाँ पर भी, both A and B. Next यहाँ पर क्वेश्चन हमारा कह रहा है 58 नंबर, आश्रम पद्धति विद्यालय कब से संचालित है? तो 58 का ऑप्शन नंबर यहाँ बी करेक्ट है हमारा, 1990 से 91। नेक्स्ट यहाँ पर 59 नंबर कह रहा है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में एससी एसटी ओबीसी एवं अल्पसंख्यकों के लिए नामांकन के लिए आरक्षण कितना है? तो 59 का यहाँ पर ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट होगा, 75%। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कस्तूरबा गांधी विद्यालय योजना का उद्देश्य क्या है? तो क्वेश्चन नंबर 60 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा हमारा, बोथ ए एंड बी।
Next question 61 number, Kasturba Gandhi Vidyalaya Yojana का शुभारंभ कब हुआ था? तो क्वेश्चन नंबर 61 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा हमारा 2004 में। नेक्स्ट क्वेश्चन 62 नंबर, मध्याह्न भोजन योजना का क्या नाम है, नया नाम क्या है? तो 62 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा यहाँ हमारा, प्रधानमंत्री पोषण शक्ति योजना। क्वेश्चन नंबर 64 हमारा कह रहा है मध्याह्न मध्याह्न भोजन योजना का शुभारंभ कब किया गया? तो इसके ऑप्शन नेक्स्ट पेज में देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 64 का ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप लोग देखिएगा क्वेश्चन नंबर 64 का जो ऑप्शन हमारा है यहाँ पर बी करेक्ट होगा, 15 अगस्त 1995। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर 65, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन में कितने वर्ष के उम्र के लोगों को शामिल किया गया? तो 65 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा हमारा, 15 से 35 वर्ष के लोगों को। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर 66, साक्षरता मिशन का शुभारंभ किसने किया था? तो क्वेश्चन नंबर 66 का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा बी करेक्ट होगा, राजीव गांधी ने। तो इसका हम लोग ऑप्शन राजीव गांधी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर हम 67 देखते हैं, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन का शुभारंभ कब किया गया? तो क्वेश्चन नंबर 67 का ऑप्शन नंबर यहाँ भी बी करेक्ट है, 5 मई 1988 में। नेक्स्ट क्वेश्चन 68 नंबर, कौन सा मंत्रालय सर्व शिक्षा अभियान कार्यक्रम आयोजित करता है? तो क्वेश्चन नंबर 68 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा यहाँ हमारा, शिक्षा मंत्रालय। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग सिक्सटी नाइन नंबर, सर्व शिक्षा अभियान के स्वरूप में शामिल है, तो क्या शामिल है? तो 69 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, ऑल ऑफ द एबव। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 17, सर्व शिक्षा अभियान के घटक हैं, तो क्वेश्चन नंबर 70 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा हमारा, both A and B. Next question 71 number कह रहा है सर्वप्रथम सर्व शिक्षा अभियान को किसने प्रारंभ किया? तो 71 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है 72 नंबर, सर्व शिक्षा अभियान कब प्रारंभ किया गया? तो क्वेश्चन नंबर 72 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा हमारा, दो हजार, दो हजार, दो, सन 2000 से 2001 तक में। नेक्स्ट 73 नंबर, शिक्षा का अधिकार अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? तो 73 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, 2009। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम 74 नंबर, शिक्षा के अधिकार अधिनियम को किस वर्ष क्रियान्वित किया गया था? तो 74 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा, जो कि 1 अप्रैल 2010 से। नेक्स्ट क्वेश्चन 75 नंबर, शिक्षा के अधिकार अधिनियम से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? तो 75 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, 21 ए। नेक्स्ट यहाँ पर 76 नंबर, हंसिए पर खड़े लोगों के लिए सरकार ने शिक्षा के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की? तो क्वेश्चन नंबर 76 का जो है ऑप्शन नंबर ये हमारे डी करेक्ट है, जो कि नेक्स्ट पेज पे आप लोग उसको आइए देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 76 का ए और बी ऑप्शन इसके प्रीवियस पहले पेपर में था और नेक्स्ट पेज में ये है, तो इसमें ऑप्शन नंबर 76 का जो है डी करेक्ट होगा हमारा, ऑल ऑफ द एबव होंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर 77 नंबर कह रहा है हमारा शिक्षा कर्मी योजना का लक्ष्य है क्या है? तो 77 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा यहाँ हमारा, all of the above. Next question यहाँ हमारा कह रहा है 78 नंबर, मुझे शिक्षित माताएं दो, मैं एक सुशिक्षित राष्ट्र का निर्माण कर दूंगा, यह कथन किसने कहा था? तो 78 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट यहाँ पर 79 नंबर, अल्पसंख्यक वर्ग को निर्धारित करने का आधार क्या है? 79 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, धर्म के आधार पे। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन 80 नंबर कह रहा है शिक्षा में शैक्षिक अवसरों का प्रावधान किया गया, तो कैसे किया गया, मतलब कैसे होता है? तो क्वेश्चन नंबर 80 का जो है ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, both A and B. Next यहाँ पर 81 नंबर कह रहा है समाज संघर्ष को पार कर स्थाप, स्थापित सहयोग है, किसका कथन है? तो 81 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा, मैकाइवर एंड एवं पेज का। नेक्स्ट यहाँ पर 82 नंबर कह रहा है वर्ग जब जन्म से निश्चित होता है तब उसे जाति कहते हैं, यह किसका कथन है? तो 82 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, चार्ल्स कूले ने। नेक्स्ट यहाँ पर सेवन एटी थ्री नंबर कह रहा है हमारा क्वेश्चन, शैक्षिक अवसरों की समानता आवश्यक है, तो 83 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, both A and B. Next question यहाँ पर 84 नंबर कह रहा है सन 1958 में स्त्री शिक्षा से संबंधित कौन सी समिति बनाई गई थी? तो क्वेश्चन नंबर 84 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा, दुर्गा देशमुख समिति, यानी 84 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन 85 नंबर कह रहा है भारत में विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? तो 85 का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा बी करेक्ट होगा, मार्च का थर्ड रवि, थर्ड संडे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर 86 नंबर हमारा कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर 86 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, नन ऑफ द एबव, इसमें से कोई नहीं ऑप्शन दिया हुआ है। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर 87 है, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति सलाहकार बोर्ड की स्थापना कब की गई? और 87 क्वेश्चन का ऑप्शन नेक्स्ट पेज में, तो आइए हम उसको देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 87 का ऑप्शन यहाँ दिया हुआ है, तो क्वेश्चन नंबर 87 का जो ऑप्शन है हमारे बी करेक्ट है, 1986 में हुई थी स्थापना। नेक्स्ट यहाँ पर 88 नंबर कह रहा है निम्नांकित में से कौन सा उपाय असमानता को दूर करने के लिए प्रभावी नहीं है? तो 88 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, पूरक परीक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन 89 नंबर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा समानता से संबंधित नहीं है? तो 89 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा यहाँ पर हमारा, सीखने का पाठार। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है हंसियाकरण का क्या तात्पर्य है? तो क्वेश्चन नंबर 90 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो गया यहाँ पर, नन ऑफ द एबव, यानी इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट 91 नंबर कह रहा है क्वेश्चन, प्राथमिक शिक्षा का दूसरा रूप है, तो 91 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा, सार्वभौमिकरण। नेक्स्ट यहाँ पर 92 नंबर का है राष्ट्रीय महिला शिक्षा परिषद की स्थापना किस वर्ष की गई? तो 92 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, क्वेश्चन नंबर 92 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, 1959। नेक्स्ट क्वेश्चन यहीं पर थर्टी नाइन्टी थ्री नंबर कह रहा है शैक्षिक अवसरों की समानता की अवधारणा का अर्थ है, तो 93 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन यहाँ हमारा कह रहा है शैक्षिक अवसरों की असमानता के मुख्य तत्व है, तो 94 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा यहाँ हमारा, both A and B. Next यहीं पर कह रहा है वर्तमान भारत में मुख्य शिक्षा प्रणाली क्या है, तो क्वेश्चन नंबर 95 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दोस्तों हमारा 96 का नंबर कह रहा है अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण किस अनुच्छेद में किया गया है, तो 96 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, आर्टिकल 29। नेक्स्ट क्वेश्चन 97 नंबर, ट्रांसजेंडर व्यक्ति अधिकारों का संरक्षण विधेयक कब पारित हुआ, तो 97 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा हमारा 2019 में। नेक्स्ट यहीं पर हमारा कह रहा है 98 नंबर, गरिमा ग्रह का संबंध है, तो 98 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है यहाँ पर ट्रांसजेंडर से। नेक्स्ट क्वेश्चन 99 नंबर कह रहा है कि भारत में शैक्षिक असमानता के क्या कारण है, तो इसके ऑप्शन नेक्स्ट पेज में है, तो आइए देखते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर 99 के ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं, तो 99 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, all of the above. Next and last question दोस्तों हमारा 100 नंबर, शैक्षिक अवसरों के समानीकरण समानीकरण की आवश्यकता को सर्वप्रथम किसने प्रकट किया, तो क्वेश्चन नंबर 100 का ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट है हमारा, कोठारी आयोग ने। दोस्तों ये हमारे 100 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, और ऐसे ही मैं बीएस जो भी b.Ed फर्स्ट सेमेस्टर के क्वेश्चन पेपर हुए थे उन सभी का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर अपलोड करता रहूंगा। तो आप लोग दोस्तों अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कर दें। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।